हालो फ्रेंड वेल्कम टू वर्ल उस्ताद दोस्तों आज के इस वीडियो टुटोरियल में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप अपने बिटकॉइन से अपने मुबाइल में कैसे रीचार्ज कर सकते हैं अगर आप बिटकॉइन के दरिये अपने मुबाइल में बैलन्स रीचार्ज करना चाते हैं तो वीडियो ये देखते रहें लेकिन इससे पहले आपको एक बात बदाते चलूँ अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसी बहुत सी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो वह आपको मिलती रहेंगी चले अब स्टार्ट करते हैं कैसे बैलन्स रिचार्ड किया जाता है सबसे पहले ब्राउजर में जाना है और ब्राउजर में टाइप करना है बिटरेफिल ये देख सकते हैं ये वेब्साइट खुल रहिये ये आप अपने ब्राउजर में टाइप कर लिझेगा और आप जिस country से होंगे वो country खुद बाखुद detect कर लेगा जैसे मैं पाकस्तान थे हूँ यह देखें bitterfield.com और उसके आगे पाकस्तान लिखावा आगे है आप जिस country से होंगे वो खुद बाखुद वो country detect कर लीगी यह website अब आप यहаю देख सकते हैं यहाँ नीचे लिखा हो है नंबर का यह पाकस्तान का flag बनावा है और यहाँ पे नंबर लिखनाए तो चले मैं अपना नंबर लिख लेता हूँ मैंने नंबर टाइप कर लिया और उसके बाद यह C Price जहां लिखावा है उसके क्लिक कर गिएगा अब आप यहां देख सकते हैं उप्र उसने टेलीनॉर डेटेक्टर कर लिया है और यहां टेलीनॉर पाकिसान लिखावा है और यहां मेरा नमबर लिखावा है जो मैंने हाइट कर रखा है और अब मैं आपको नीचे स्क्रॉल करके दिखाऊंगा कि पूरी लिस्ट आ गई है कितने कितने का आपको बैलन्स दलवाना है और कितने का बैलन्स आप डलवा सकते हैं यह दिखें आप 30 रुपे का बैलन्स दलवा सकते हैं चले मैं आपको तरीका बता देता हूँ, अब मैं यहाँ पे 30 पे क्लिक करूँगा, यह देखें, 30 रुपीज मैंने क्लिक कर दिया है, और उसके बाद यहाँ देख सकते हैं, यहाँ बिट्कॉाइन लिखे हैं, मतलब BTC लिखे हैं, कि इतने BTC हमें सेंड करने होंगे, तब ज आप कीजिएगा, जो आप यूज करते हैं, क्योंकि इनकी मेल भी आईगे आपके पास, यह देख सकते हैं, मैंने इमेल टाइप कर दिया है, उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ लिखा है, इसके बाद आपको यहाँ चेक पर क्लिक कर देना है, और टू पेज़ पर यह पूरी डिटेल देख सकते हैं, यह आपके सामने आ जाईगि, यह देखें, यह कम्प्लीट डिटेल आपके सामने आ गई है, यह यह और नूर पाकिसान, 30 रुपीज, पी कियार, मतलब बैलंस, यहाँ फून नमबर लिखा हुए, यहाँ ईमेल अड़र अड यहां price लिखावा जाएगा जितने bitcoin में आपको 30 rupees का balance मिलेगा वो लिखावा जाएगा और आप यहां देख सकते हैं आप यहां लिखावा है time left यहां 15 min का time चल रहा है और 15 min के अंदर ही अंदर आपको यह सब करना है और अगर 15 min के बाद आप यह सब करेंगे तो आपको balance नही pay with all coin लिखावा है अगर आप इस पर click कर देंगे तो यह all coin पर आपका wallet बना होगा तो उस पर redirect कर देगा यहां देख सकते हैं यह pay with coin base लिखावा है अगर इस पर आप click कर देंगे तो आपको coin base के wallet पर redirect कर देगा और खुद बाखुद detect हो जाएगा आपको कोई procedure नहीं करना पड़ेगा लेकिन मैं आपको recommend करूँगा कि आप इस पर click करके redirect नहीं करें क्योंकि आप इस पर click करके redirect करेंगे तो यह automatically पैसे तो काट लेंगे लेकिन बाद में कभी भी चाहें आपके coin base में घुश सकते हैं और आप से bitcoin ले सकते हैं तो इसलिए यह secure नहीं है आप इसको न का कॉएंबेस के wallet में जाना है अब आप यहां देख सकते हैं मैंने coin base का wallet खोल लिया है उसके बाद आप यहां लिखाओ है send request यह send request पर click करेंगे यह देख सकते हैं यहाँ लिखाओ है email और bitcoin address यह आप bitcoin address पेस्ट कर देंगे यह देखें मैंने वाला एप bitcoin address पेस्ट कर दिया है अब हमें यहां नीचे amount पेस्ट करनी है amount हम वहां से same to same देखके यहां पेस्ट करेंगे ताकि कोई mistake ना हो चलें आब वहां से amount कॉपी करके पेस्ट करते हैं यहां पे यह amount यहां पे मैंने पेस्ट कर दिये इस तरीके से आप भी पेस्ट कर लीजेगा और यहां पे अगर आप कुछ लिखना चाते हैं तो लिख दीजेगा उसके बाद send fund पे क्लिक कर दीजेगा जैसे यह आप send fund पे क्लिक करेंगे तो आपका processing स्टार्ड हो जाएगी और mobile पे balance आजाएगा चले हम मैं आपको bitrex wallet का तरीका भी बता देता हूँ अगर आप bitrex wallet यूज करते हैं तो उसमें किस तरीके से करना है वो तरीका मी मैं आपको बता देता हूँ यह देखें यह मेरा bitrex wallet है और यहां देख सकते हैं btc लिखा हूँ इस जगह पे यहां देख सकते हैं minus लिखा हूँ यह माइनस पे क्लिक करूँगा मैं यह देखें यह खुल गया है अब यहां पे हम amount paste करेंगे जो हमने copy की थी यह amount हमने paste कर दिया है अब हमें यहां पे address paste करना होगा अब आप यहां देख सकते हैं मैंने address paste कर दिया है लेकिन address आप देख लिजेगा को गलती ना हो address में और आपको एक बास साथ साथ बताते चलूँ कि यहां पे tax fees लिखी वी है वो tax fees कटेगी क्योंकि यह bitrex वाले 20,000 tax fees भी काटते हैं तो आपको यहां पे 20,000 इदाफी लिखने होंगे ताके फिर आपका सही सही amount जा सके वो 20,000 इदाफी लिखेंगे तब ही सही जाएगा उसके बाद withdrawal पे क्लिक कर दीजेगा तो आपका procedure start हो जाएगा फिर उसके बाद आपको यहां जैसे आप यह कर देंगे यहां पर आजाएगा वो amount pending में आजाएगा तो फिर आपके email पर एक mail आएगी confirmation के लिए और उस email पर आएगी जिस email के दरीए आपने bitrex wallet create किया था मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से mail आईगी यह देख सकते हैं यहां पर लिखावा bitrex mail इस तरीके से mail आईगी आपके पास और यहां लिखावा bitrex confirmation इस तरीके से आईगी और आप इसको link होगा नीचे आप इस पर click करके confirmation कर दीजेगा जैसे आप यह सारा procedure कर देंगे तो यह सारी चीज़ें अपमेट हो जाएगी और आपके बैलन्स आ जाएगा उमीद करता हूँ कि वीडियो टुटोरियल आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों से वीडियो दरूर शेयर करें थैंक्यू